कि भारतिय जन्ता पार्टी ने अपना टिकट एनाउंस किया है जो शुरुवाती दो चलन है उसको लेके और 107 कैंडिडेट के लिस्ट भारतिय जन्ता पार्टी ने जारी किया है भारते जन्दा पार्टी की सीटों की बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये पूरा जो चुनाओं है ये कहीं ना कहीं इसमें जो दलिट तपका है, OBC तपका है एक बार फिर से इतनी महात्वपूर्ण होके उबरा है जिसको समझना और समझाना बहुत जिरूरी है भारते जन्दा पार्टी ने जो 107 कैंडिडेट की लिस्ट गोशित की है इसमें पहले और दोसे चरन की सीटे हैं और इसमें से 44 सीटे OBC को दी गई है टिकटे और 19 सीटों पर दलिट कैंडिडेट को उतारा गया है और जो 107 सीटे हैं अगर उसको हम डिवाइड करें तो ये इकटे दी हैं परते निधित हो दिया है क्या भाजपा और भारती जन्दा पाटी यह भी कहा कर रही है और मेडिया रिपोर्ट्स आ रहा है कि कल्यान सिंग ने जो फर्मूला अपनाया था 91 में या फिर यूपी का इंचार्ज रहने के दुराना मित्सार ने जो फर्मूला आपनाया था वीजीए पर फिरसे उसी फर्मूले पे चलगों कि इसका फर्त परेगा जमीन पे हमारे साथ इस चर्चा में सथीष प्रकास जी और लक्षपन यादो जी दोनों लूख सुल्जे वेवेर्यक्ती हैं राजनितिक विसलेशक है और बहुजन समाज की राजनिति गोजन समाज की जुमनों दशा है उसको वहतर तरीके समस्ते हैं उसके बीच में रहते हैं सतीज जी जाती एहम हो गई है और सारा खेल जातियों का दिख रहा है हम माने या ना माने कितनी भी विकास की बाते करें समाजवादी जनता पार्टी है जिसका नेतर तो सवर नुबर्दी के हाथ में है दूसी तरफ समाजवादी पार्टी है जिसका नेतर तो पिछ्रे वरक के हाथ में है तीसी तरफ भोजन समाजवादी पार्टी है जिसका नेतर तो एक दलित समाज के हाथ में अब यहां भारते जनता पार्टी यह कह रही है कि हम प्रतनिधित वो दे रहे हैं दलितों को पि तरीके से चुनाव को देखना चाहिए क्या उन्हें भावितारी चाहिए या सत्ता के शिर्स पर बैटने क्या के बारे में सोचना चाहिए नहीं देखे असोग जी आपने जो कहा सच्चाई तो यही है कि देखे मुद्दा यहां नहीं है देखे मैं दो चीजों से आपकी बात सुरुआत करूँ पहले आपने जाती की बात की हम जो बहुसंक्यक वर्क के लोग हैं हम बड़े भोले-भाले होते हैं एक हमारे जो भूछर मुमेंट ए उसकी सुरुआत जाती ववस्ता को करने करने भे जाती मिटाना चाता है उसके तमाव जो समाजी आप देखेंगे कि कोई एक ऐसा छेतर है कि जहान जाती ना हो और देखिए अगर आप तमाम जीवन जाती की तक्ति गले में डाल करके जाती वाधी होने का आरोप जिनके गले में जाती की तक्ति ना हो या जिसनों ने हटा के फैक दियो उनके उपर लगाएंगे तो यह कहीन पूर कोशिस करी और जो बहुचन मुमेंट के लोग है उनके मिटाने से जाती नहीं मिटेगी जाती तम मिटेगी जो जाती है ववस्था के अपर पाइदान पर जो विक्ति बैठा है जब तक वो जाती नहीं छोड़ेगा तब तक जाती नहीं खतम होगी रही राजरीती में जाती की बात, यह इसमें घबनाने की जो रुट नहीं है। जी ने एक बात जरू कही है मैं उसमें और थोड़ा सा बढ़ाता हूं कि दिल्ली का रास्ता कहीं न कहीं लखना उससे हो करके जाता है देखिए भारत में उत्तर प्रदेश में जो ओवी सी वर्ग यो एसी वर्ग जो अलफ संक्यक या जो भी आपका जो बहुत संक्यक वर्ग है उनकी बहुत बड़ी आबादी उत्तर प्रदेश में रहती है और एक माइने में और कि उत्तर प्रदेश की जो बहुत संक्यक आबादी को ये मालूम है कि उत्तर भारत की राजनिती का अगर रास्ता लखनव से हो करके जाता है तो ये भी सच है कि उत्तर प्रदेश की र जहां अगर इनके घरों से होकर के उत्तर परदेश की राजिती गुजरेगी तो रिपरजेंटेशन तो आपको देना ही पड़ेगा और देखे यह सच है कि बीजेपी चाहती यही थी कि वो आस्था को बुद्दा बनाए और इसको लेकर के कही न कही उसने पॉलिटिकल पॉल नेक डुएल नेचर इलक्षन चाहती है एक वो हो और एक बाकी कोई और हो लेकिन उत्तर परदेश में मुझे जो बहतर नजर आया कि अगर बीजेपी इलक्षन में है तो आम आदमी पार्टी को मैं बहुत बड़ी ताकत नहीं मानता लेकिन अगर वो किसी ना किसी वर्ग क अगर उत्तर परदेश में चुनाव लड़ी है तो निश्यत रूप से यह डारेक्टली कहिना कई बीजेपी को एक बहुत बड़ा डैंक है जोकि आम तोर पर यह भी देखने में गया है कि जब भी कोई राजितिक दल्ब कांग्रेश से गटबंदन करता है तो कांग्रेश क जो मूल वोटर है जो अपर कास्ट वोटर है जहां उसका कांग्रेश के साथ गंडबंदन है वहां तो वो कांग्रेश के एक तरफ उनके हाथ में खुद सत्ता आ सकती है दूसी तरफ उस सत्ता के भीतर रह सकते हैं या फिर भागिदार बन सकते हैं उनको भागिदार बनने के लिए लेक्षिन करना चाहिए वोट करना चाहिए या फिर सत्ता के सीट्स में आने के लिए अशोग जी सच बात ये है कि इस आपके सवाल का दो जवाब ने एक ही जवाब है कि सत्ता आपके हाथ में होनी चाहिए आदर शिस्तती तो यही है कि इस देश के सबसे वंचित शोषित बना दिये गए लोगों के हाथ में जब इस देश के सत्ता की बागदोर होगी तो वो ज़्यादा बेहतर मुल्क चलाएंगे इसकी बानगी मैं अकसर याद करता हूँ कि बाबा साब डॉक्टर अबेटकर का समविधान सभा के मुख्या के तोर पर अगवा के तोर पर होना एक ऐसे दस्तावेश का होना है कि जिसमें आप आईडिया फिंटिया को खोच सकते हैं और आजबी सी याद करते हैं आज जो चुनाव की स्थितियां है आज जो राजनीत की स्थितियां है उसमें ऐसा लगता है कि आप एक ऐसी जगह पर खड़े हैं जहां धीरे धीरे लंबे संघर्ष के पार दलित ने पिछणों ने अधिवासियों ने अपनी वह जगह बनाई है जिसके चलते एक दबाव का आज भी उनके पास उन पार्टियों की सत्ता है डोक्र लेया अकसर कहते थे कि भाई इस देश में एक आद दो पार्टी छोड़ दिये तो चाहे लेफ्ट हो, राइट हो, सेंटर हो, सारी तो एक ही जाती के लोगों का है हलाँ कि बाद में कुछ समाजवादी ने था, ऐसे भी है जो खुद डॉक्टर लोहिया के उपर भी यह सवाल उठाते रहे कि विश्रविद्याले में प्रोफेसर बनना हो, सुप्रीन कोट के जज बनने हो, या अडियमेरी बनना हो, वकील बनना हो, या एक सूबा राष्ट को चलाना हो, अब इतने काबल धलित पिछड़े आदिवासी हैं, जिनहें आगे आकर के वो नित्त तो लेना चाहिए, तो केवल सत्ता की भागीदारी का सवाल नहीं है, सत्ता की भागीदारी तो 2014 में एक OBC प्रधान मंत्री ने जिसने कुद ही अपनी जाती बताई, उसने हासिल के, राष्ट्पती बनाने के बाद, जो राष्ट्रे देश्रूस पार्टी का था, उसने प्रेस कॉन्फेस करके बत इसमें एक सवाल यह आता है, मैं आप इसे पूछूंगा, कि दो तरह की जैसे कहा जा रहा है भागीदारी की तरफ से, या फिर तमाम तरफ से रिपोर्टे आ रही है, कि बीजेपी वो कोशिश कर रही है, कि जो गटबंधन जाकियों का कल्यान सिंग ने बनाया था, या फि जो मिटकरवाद को मानता है, जिसने कांशी नाम जी को भी पढ़ा है, दूसरी तरफ वो है जो धर्म के साथ ख़़ा है, मंदिर के साथ ख़़ा है, तो इस स्थिती से कैसे निप्टेंगे। आरिक जमीन पर अगर आप स्परष्ट होगे, तब आप अपने पढ़ाए में भीयत करेंगे, तब आप ऐसे व्यक्ति के साथ नहीं खड़े होंगे, जो आपके ही तब के का हो, इसलिए क्यों कि सामाजिक में आए, तो एक ऐसा मुकमल विचार है ना, जहां केबल सामाजिक और चुनाओं में कई बार ऐसी बाते भी आती है कि एक ही सीट से एक ही जाती के चारचर केडिडेट खरे हैं, तो इस समय कैसे होगा? बिल्कुल, जाती के भी होते हैं, कई बार जहां मुसलिम बाहुले सीटे हैं, कई पार्टियां एक साथ मुसलिम कंडिडेट उतार देती हैं, तमाम चीज़ें होती हैं, और यह बहुत सभाविक से बात है, मैं इस सब का एक ही जवाब मानता हूं, अशोग जी, कि अगर आपके जाती न्याए, सामाजिक न्याए और एक बड़े फ्रेम वर्क में देखें, तो आपके पूरे राष्ट को बचाने के लिए कौन खड़ा है, यहां आप सपष्ट हो जाएंगे, यहां आप फिर वो, यह नहीं हो जाएगा कि, आप कल्पना करिए कि अगर उस वाले स पहले चरण में इतने पिछड़ों को दिया, तो पूरी सरकार कहती रहे कि घोटाला ही नहीं हुआ, और आखर में आखर के मान गए कि घोटाला हुआ था, तो कत्रे उम्परकाश जोटाला जेल में है, वही सिक्षा घोटाला था, और यहां मुक्यमंतरी जेल में क्यों नही करके अगर आप से भूट लेका, तो वो फिर उसी व्यक्ति के हाथों आपके जातिकत हितों का अन्याई भी कराएं, इसलिए मुझे लगता है कि, बिल्कुल, जो रवार इस टाइम की बात होती है, कि हाँ, सतीज जी, वीजेपी के हमने बात कर ली, अगर हम सपा और बसपा की बात करें, तो उनके सामने सबसे बड़ी चुनावती क्या देख रहे हैं, इस पूरे चुनाओं को उनको किस तरीगे से लेना चाहिए, या ले रही है, देखिए, दोनों एक राजितिक दल है, और लंबे समय तक BGP, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी दोनों ने एक दूसरे को रेप्लेस किया, सब्ता एक दूसरे से एक दूसरे के उपर टांस पर होती रही है, तो एक बहुजन वर्क से लोड़ी में लोगों की पार्टी है, लेकिन ये सच है, देखे, एक चीज मैं लक्समन जी की बात में एड़ करूँ, कि कभी-कभी जो ह ना, रास्थ और ये वहचारी की लड़ाई, ये भी सच्चाई है, ये सच्चाई तो है, सच्चाई तो ये ही है, लेकिन वहभारी के स्तर पर आगर जा करके देखेंगे, तो कभी-कभा चाइडियल सिच्वेशन से जा करके, जो देनिक जीवन में कुछ ऐसी चीजे दिखा होती है, एक छोटा सा उधारन में आपको बताता हूँ, लगबग लगबग 1930 के आसपास, गांधी जी ने ये कहा, जब सामाजिक न्याई की लड़ाई, बाबा साब के रूप में तमाम पिछलों वर्गों के लोगों ने ये कहना सुरू कर दिया, कि हमको हिस्सेदारी चाहि गिएगी, और ये सामाजिक न्याई की लड़ाई महाँ बिल्कुल चरम के ओपर पहुच ली था, तो गांधी जी बाकादान लोगों के पास गए, और वो बाबा साब के पास भी गए, और वो तमाम पिछले वर्गों के लोगों के पास भी गए, और उन्होंने कहा कि देख लेकर के जब वो बाबा साब, क्योंकि पिछले वर्ग के लोगों ने उनकी ये बात को माना, ठीक है गांधी जी जी जो कहा है, ये सच है, और वेवारी करूप से भी आदर सुनूपने भी, और वेचारी करूप से भी ठीक दिखाई देता है, कि पहले देश को आजाद करा लή शिसेदानी की बाते हम बात में कर ले में। यही सवाल बाबा साब के सामने भी आये। और बाबा साहब के सामने जब गांधी जी सवाल को ले करके गए, तो बाबा सार ने ये कहा, कि देखिए मैं आपकी जितना सहयोग हो सकता हूँ, मैं तमाम अपने वर्गों के क्यालाई कि लड़ाई है देखिये आरेक्षन की जो मांग है हम ये सत्ता के खिलाप आंडोली ने सत्ता में आज अंग्रेज है सत्ता में आज वो लोग है ये हमारी जो बात है और उसका असर इतना हुआ कि 1935 में इस देश का दलित कही न कही आरेक्षन के दायरे में आ गया और ये भी सच्चाई है कि इस देश के जो OBC वर्ग है उसको ठगा गया और 90 के दसक में जाकर कि कही न कही वो आरेक्षन के दायरे में आया तो ये भी चीजों को हमको ध्यान रखना पड़ेगा, कि ये सच है, कि सामाजिक न्याई की लड़ाई के साथ, पोल्टिकल जो सिच्वेशन है, इसको नहीं भूलना चाहिए, दोनों वर्गों को, चाहिए वो समाजवादी पार्टी हो, चाहिए वो बहुजन समाजपार्टी हो, समाज की बहतरी के लिए, सत्ता में चाहिए समाजवादी पार्टी आए, या बहुजन समाजपार्टी आए, उनके केंदरी एजंडे में ये बात ज्यान नहीं चाहिए, कि सत्ता ये सच है, कि सत्ता बाटने की चीज़ है, लेकि ये बहुत बड़ी सच चाहिए, कि सत्त का उसे पहले उस कम्जोर वर्क को उपर उठाने में करना चाहिए मेरा कहना यह है अलक्षमन जी आप से भी वही सवाल है कि क्या चुनौतियां है बोजन सबास पार्टी के सामें और समझवादी पार्टी के सामें देखें दोनों पार्टियों के होने से फाइदा तो उतरपदेश को हुआ भले दोनों में आपस में लड़ाई रही दोनों सियासी तोर पर एक दूशरे के प्रतिवंदी रहे तमाम नीती नियम उस पर अभी नहीं जाएंगे कि अधित में क्या क्या हुआ लेकिन इन दोनों क पक्ष और विपक्ष में होने का फाइदा यह हुआ था कि भरती जिंता पार्टी जैसी एक सामप्रदाइक और जातिवादी पार्टी वहां कहीं किसी पक्ष में नहीं थी तो वो एक उतरपदेश एक अच्छा उतरपदेश था मैं यह बानता हूँ फिलहाल दोनों पार्टियों के खिलाफ फेक न्यूस फैलाई गई, दोनों पार्टियों की छवियों को धुमिल किया गया, दोनों पार्टी के वहां नेताओं को बहुत अपमानित करते हुए और उनकी छवियों के साथ, उनकी नीतियों के साथ बहुत गलत सलूप किया गया है, यह दोनों पार्टियां समझते हैं और उनकी शायद कार करता भी दोनों पार्टियों के समझते हैं इस समय मुझे लगता है कि इन दोनों पार्टियों को ये रणीत बनानी चाहिए कि दोनों का अपना जो जनाधार रहा है दोने अपनी जो राजनीती रही है उसे और मजबूत करें मेरे शुब काम ना है तो इन दोनों पार्टियों के साथ होंगी क्योंकि असल में एक 19 में गडबंधन हुआ था नाशोक तो वो केवल समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी की जरूरत के नाति ये गडबंधन नहीं हुआ था मेरा आज भी ऐसा मानना है भले मैं गलत हो जाओं लेकिन मुझे रसा लग रहा था कि जो एक दूरी समाजिक तौर पर पिछड़े वर्ग और दलित वर्ग के बीच में थी वो मिटी थी वो दोनों समाज भी थोड़ा करीब आया था इसलिए आप देखेंगे कि वो गडबंध को एक साथ हमारे सामने पेश कर रही है वो मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुत्वा के सामने सबसे बड़ी चुनौती भी यह दोनों पार्टियां पेश कर सकती हैं यह दोनों पार्टियां वंचे शोशित अपके का नुमाइंदगी करती हैं आतीत में जो गल्तियां होई उन प्रोपेगंडा है एक तरफ नफरत खड़ी है दूसरी तरफ सपा हो या बसपा हो दोनों मुहबबत पे खड़ी पार्टियां अवंचेत लोगों की सवालों को जूटती है आम जंता तक जाएं अपने बूत तक जाएं लोगों को समझाएं कि पहले जो गल्ती हुई थी इ तुमाम जातियों का एक मोटा मोटी आकलन किया जा सकता है कि वह कहां पर जा रही है कहां पर नहीं जा रहे हैं किस तो और किसको पड़ेगा लेकिन उन्हीं जातियों के बूते है क्योंकि कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में जब भी भास्ता सफल हुई है तो कल्यान सिंग को आगे किया गया है या फिल्मा भारती आगे रही है और पिछली बार जब सरकार बनी तो कहीं ना कहीं एक कंफ्यूजन की स्थिती रखी गई यह भी माना गया कि सवाई परसाद मौर रहा है तो जो मुख्य रूप से ओभी सी जातिया है कहीं ने कहीं वो निर्धारित करती रही है ऐसे में आपको क्या लगता है आखरी सवाल है क्या भास्पा उनको साध पाने में सफल हो पाएगी या फिर समाजवादी पार्टी और बस्पा उनको समझा पाने में सफल हो पाएगी मुझे लगता है कि यह बिल्कुल सही रेफरेंस आपने अपने सवाल में एड कर दिया है कि मुझे लगता है भारती इंता पार्टी इस समय यह मैसूस कर रही होगी कि गल्टी उनसे हो गई कि अगर उनको बढ़ाना होता था यूगी जी अयुद्या से लड़ते बिल्कुल ठीक बाद पता नहीं हो सकता है संतों घर में जगडा भारी करके सभीर सामने बहुत पहले लिखा है हो सकता है घर में जगडा चल रहा हो कहां क्यों आगे जाए क्यों पीछे जाए बाइस के बाद 24 है वो सब उनकी चिता है लेकिन अच्छी बात यह हो रही है अशोग जी की इन सब चीजों में मैं फिर से उसको कोट कर रहा हूँ हिंदुवादी नफरत की जो राजनी थी न वह थोड़ी कमजोर पढ़ती दिख रही है मैं ऐसा नहीं कहरा हूँ कि वह फेल हो रही है या उससे बोट नहीं पड़ेगा अभी दलितों पिछड़ों में बहुत सारी लोग ऐसे हैं जो आज भी गाउं में चले जाएए तो हि दिक्कत है इस समाज में लेकिन है एक निरेशन जो बन रहा है वो थोड़ा शर्फ हुआ है नंबर दो बात है कि आपने बहुत अच्छी बात इसमें चोड़ी कि पहले वो लोग क्या करते थे ना इनी दलित पिछड़े लोगों के बीच से कल्यान सिंग को तो पिछड़ी इस बार उसे चूक हुई कि एक समण के हाथ में नित्रित दिया खुल के ठाकुरवाद हुआ खुल के 21,15,15,SSP और कौन-कौन लोग आए तमाम वंचे शोची जात्मिया उन पर दमन हुआ इसका असर यह हुआ कि OBC कि उन जाती और उनके जाती के लोगों को पहले समझ में फिर नेताओं को भी समझ में आ रहा है और सब पार्टी छोड़ करके उनको लग रहा है कि समाजवादी पार्टी जीत रही है तो उनके साथ आ गए निरेशन बदल गए आशोक जी और मुझे लगता है कि यह केवल नेताओं का आना नहीं है इन ही नेताओं को लेकर भारती जनता पार्टी तो पूर्ण बहुत की सरकार बनाई तो ऐसा भी नहीं होता है कि जो अब वो कह रहे हैं कि केवल नेताओं वो तुने ही पड़ेगा मुझे लगता ऐसा नहीं है जनता भी समझ रही है कि चाहे सेक्षक बढ़ती गोटाले हों चाहे वो घरों के बुल्लेजर कंधा बने श्टूल मिला पटेल साहब है प्रदेश सदेक्ष है दस साल के बच्चे का पैर दोल रहे थे यहीं आप करवाना चाहते हैं वहाँ पर पिछड़े लेजा करें और दौलिक पिछड़े घरों में भी लोग यह समझने लगे हैं कि यह नियाय आपके साथ हुआ है तो मेरी उमीद ऐसी है कि जंता के अस्तर पर ये लोग समझेंगे कि आपका इस्तेमाल किया गया हिंदुत्वा के लिए आपका इस्तेमाल किया गया मंदेर और यह सब के लिए ऐसा अगर होता है तो वापस ये गुल बंती बीजेपी को हराने में शायद कारगार्ड हो दलित जाते हैं कि हम बात करते हैं, लक्षमन जी से हमने उभी सी जाजियों के बारे हम पूछा, दलित समाज में भी एक बड़ा तपका है जो फिक्स है कि वो BSP के सांथ जाता है, लेकिन इसके भी और कई सबकास्ट हैं जिसको वीजेपी अपने तरफ जोड़ती रही, उनको कैसे ये पार्टियां रोकेंगी अपने साथ, चाहे बसपा हो या फिर सपा हो, ने देखिए लक्षमन जी, ये सच है बिलकुल, कि अगर ये दावा किया जा रहा है, कि दलितों की कुछ जातियां, आज भी अगर बीजेपी के चंगल में, जब दावा की बात नहीं है, असल जब किसी की माहत इतने बंती है, तो कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बेसिक होता है, जी, जी, नहीं सर मैं ये कहना चाहूंगा, देखिये, अगर ये समाज के बीच में, अगर ये परिशप्सं क्रिएट होता है, एक देन में पृएट नहीं होता, ये धीमे धीमे कुछ ना طرف को गया है, वो संख्या में बहुत कम हो सकते ही, इसमें कहीं कोई दोराई नहीं, लेकिन अगर वो गया है, तो ये जो पिश्डों की राज़ती करने वाले जो लीडर से, चाहे हो मन्य अकलेश जी हो, चाहे हो बहन जी हो, ये एक सवाल बना रहेगा, और देखे चार-चार बार अगर सत्ता में रहने के बावजूद भी, तमाम लीडर, अगर आज ये सवाल है, तो निस्चित रूप से इसका जवाब कही न कहीं धूनना चाहिए, ए लेकिन एजे दलित एक्टिमिस्ट, मुझे ये जो गठबंदन है, उसके बीच में उसके जो परिणाम आए, जो सामाजिक एकता, जो पनपी है, उस्तर परदेश की राजियती में, और ये बहुत दिनों बाद हुआ है, ये सच है बिल्कुल, कि कहीना कहीं चुकि दलितों क पूलिटिक्स को और वीची की पूलिक्स को दलितों कर देती उसके बीच में जो गैफ क्रियेट हुआ था, एक जो नइए यूथ हैं, उनके बीच में कहीना कहीं सामाजिक एकता, पनपी है, इसमें कहीं कोई दोर आए लिए, और ये सामाजिक एकता ही कहीना कहीं, देहाए आप अपनी बात मुदहरण का जो बीजेपी तमाम तफ़ां को कहीना कही आस्था के नाम पर उसने सरकार चला दी उसने सक्टा चलादी पूरा का पूरा स्था नाम पर लेकिन जवो सट्था जाने वाली होती है योगी जी का कहीं न कहीं अगर अगर आस्था के मोडल पे बीजेपी चुनाव लड़ती और यह जो सामाजिक न्याय की जो आस लोगों के दिमाख में जागी है यह लोगों के मन में जागी है इसके सामने कहीं न कहीं बीजेपी का आस्था का मोडल फेल हुआ है इसमें कहीं क परिणामों से बीजेपी चिंतित है, है न, असल देखे, आस्था का मोडल में, अब योगी जी कैसा कहेंगे, उनके बीच में इंटर्नल डिफ्रेंस है या नहीं है, लेकिन हमको भावनात्मक रूप से ना हो करके राजिती को राजितिक तरीके से लेना चाहिए, आपके भू मुद्धे क्या है? क्योंकि कहीं ना कहीं, पार्टिया जब जाती है, इस चुनाओ के लिए क्या मुद्धे होने चाहिए? सामाजिक न्याय के मुद्दे जो है ना वो वो राजिती जब आप सत्ता प्राप्त कर लेंगे उनके उपर चर्चता होने चाहिए आम तोर पे जब आप राजिती में जाने हैं तो जो जन्मानस के मुद्दे सिक्सा स्वास रोजगार बेरोजारी महंगाई लोगों की क्या हम सुनिए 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 उनतर हजार सिक्सात भरते में घोटाला नहीं है तमाम डिग्री कोलिज तमाम विश्विधालों के अंदर आपने तेरे पॉइंट रोस्टर सिस्टम के आदार पर पूरे देश में दस हजार तमाम वे होस्पिटल जो आपके लोग चला रहे ते जो बीजेपी के लोग चला रहे थे आगरा में जो जहन साब का होस्पिटल बंद हुआ है जो पांस मिनट में यह करता है अजकल वो जेल से बार हैं अजकल जमानत में हैं तो मेरा कहना यह है कि जब आपके हाथ में सकता आए देखे जैसे ही अगर सपा की सरकार आएगी तो एक जाती विसेश को ले करके तमाम बीजेपी टिपनी करती है अगर बहुजन समाज पार्टी की सरकार आएगी तो वो जो इसमारक है या उनको घोटालों की बात करती है कैसे कैसे हालात हो जाती मेरा कहना यह है कि तमाम जो बहुसंक्या को वर्ग के जो लोग है उनके नेपाओं को जो चवी अगर उपर चोट आती है या कहीं से भी कोई पढ़ाराता है उनको चवी के ओपर डैंप नी लगने जना चाहिए उसका खुल के सामना करना चाहिए औ केंदर की कांग्रेस सरकार के ऊपर यही बीजेपी का एक संगठन था जिन्होंने आरोप लगाए तूजी स्पक्रम घोटाला नहीं हुआ यह सर्वोच नयाले ने कह दिया लेकिन विनोधराय का है जब कैग के वो चेर में थे तो उन्होंने कहा कि घोटाला हुआ है और उसके सब्सक्राइब करना चाहिए लक्षमां जी मुद्धे क्या है इस समाज के सामने मुद्धे क्या होने चाहिए वोट डालने से पहले किस तरीके से पूरे पास आपको देखना चाहिए मुझे लगता है कि उतरपुदेश की जनता उतरपुदेश के उन थोड़े से लोगों में है जिसकी सियासी समझ मचभूत होती है आम गाव महले चोड़ाहे से ले करके हर व्यक्ति आपको अमूमन मिलेगा जो राजिमतिक रूप से सच है वो अच्छे से जानता है कि अगर उच्छला गैस के जितने सिलिंडर थे वो दुपारा भरे नहीं जा रहे थे पांच किलो यूरिया कम हो गई और दाम उतना ही रहा सिचाई महंगी हो गई बिजली महंगी हो गई जो यूरिया समय पर मिलनी चाहिए थे खेती किसानी में वो नहीं मिले जो छोटे उद्योग हैं वो बरबाद हुए बहुत तीजी से पूरी अर्थवश्टा कोलैप्स हुए गाउं गाउं में जाके देखिया ना जो राजमिस्तरी है या जो मजदूरी करता वर्ग है उसके लिए कोई स्कीम ही नहीं हुई इसलिए क्या हो रहा है न इस समय उस पूरी जनता को जिसके खाली में अन नहीं है चुले पर रोटी नहीं जर रही है उनके घर नमक साबून और मुस्त में आना जिसकी अंतिम समय सीमा मार्च और अप्रेल 2022 से जैसी चुनाओ खतम होगा पता नहीं यह सारी योजनाए आगे चलेंगी कि नहीं खतम ही हो जाएंगे उन सब पर बड़ी 29% पो दली तो पिछड़े हैं तो ईश्रम कार्ड बना करकि 500 रुपया और 1000 रुपया घर बीज़ा जा रहा है यह सारा क्या हो रहा है यह घूस दिया जा रहा है पांस साल में जब आपको मौका मिला था तो आपने नीतिया तो इसकी नहीं बनाई कि जो समझी भी कमे रहा है वो तो मेहनत करें कमा लेती पैसा देने की जबुद क्या थी आपने उन्हें कमाने नहीं दिया इसका मुझे लगता है असर इस पूरे 72 परिदिश में देखें तो सिक्षा से लेके रोजगार तक महंगाई कमाई सिचाई दवाई कोरोना का जो महमारी थी वो भी लोग भू भी इन्हें समझ रही है इसलिए अभी अयोद्या जहां कि मतुरा काशी बाकिये कहने वाले भूल गए इस समय तिकट देकर जातियां बता रहे हैं ने ने हम आपके लोगों को मुख्यमंतरी हो सकता कुछ दिन बात कह दें कि आपकी मुख्यमंतरी भी आपकी जाती का बना यह वो लोग हैं जो कई यह बहरूपिये लोग हैं इसलिए मुझे लगता है कि जनता इन मुद्दों पर वोट देगी और मुझे लगता है गाओं में लोग इस पर बहस करते हैं कि यह हमारे मुद्दे हैं इस पर वोट देंगे और अगर इस पर वोट पड़ता है तो यह प्रदेश ही नहीं, प्रदेश ही नहीं, हम सब की पीड़ी की लोगों के लिए अच्छी ख़बर हो चकते हैं। ये चीजे जरूर दिहान में रखने होगों। आप देखते रिये दली दर्स तक, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। जबी।